अस्सलामुअलैकुम, welcome back to our channel Roja stitching and Hasnain vlog. तो आज हमें ब्लाउज़ का बैक नेक डिज़ाइन देखेंगे। तो इसके लिए हमने ब्लाउज़ की ऊंची ली है 13.5, छाती है हमारी 10 इंच, यहाँ पर शोल्डर लिया है 5.5, आर्म होल यानी मुंडा खुली ली है 5.75। अब यहाँ पर हम 2.5 इंच का गला लेंगे इस तरह से। तो नीचे के साइड में भी 2.5 इंच पर इस तरह से मार्किंग कर कर लेंगे, यानी 2.5 इंच। तो इसको सीधी लाइन ड्रॉ करने के बाद 10 इंच की गले की ऊंचाई लेते हुए गले को जोड़ कर लेंगे इस तरह से। दूसरे साइड भी इसका छापा मार कर लेंगे इस तरह से। आप चाहे तो मेजर भी डाल सकते हैं। मैं इस तरह से इसको प्रेस कर रही हूँ। तो वन साइड में इस तरह से डिज़ाइन बना लिया है हमने। दूसरे साइड में 1 इंच इस तरह से बाहर आएंगे, बाहर आकर इसको सीधी लाइन ड्रॉ कर कर लेंगे और इसको मिला कर लेंगे। तो ये वन साइड नेक है हमारा। तो इस तरह से हम डिज़ाइन बना कर लेंगे इसको। तो इसको यहाँ से एक्स्ट्रा हमारा जो फैब्रिक मार्किंग करा हुआ है उसको कटिंग कर कर लेंगे बराबर से। यहाँ पर हम कैनवस नहीं यूज़ कर रहे हैं, तो डायरेक्ट अस्तर के कपड़े पर गले को निकाला है हमने यहाँ पे। तो इस तरह से घड़ी डालकर कपड़े पर रखकर, यानी जो ब्लाउज़ का कपड़ा है हमारा उसके ऊपर रखकर डिज़ाइन का हिस्सा इस तरह से कट कर कर लेंगे। दूसरा साइड हमारा 1 इंच बाहर है तो वो कट करने की ज़रूरत नहीं है। तो अभी पिन अप कर कर गले को सी कर लेंगे इस तरह से। पाव पाव इंच पर यानी एक दाब पर सी कर लेंगे। सी कर लेने के बाद जो स्क्वायर वाला हिस्सा है इसको कट कर कर लेंगे। अभी सभी तरफ से कट मार कर लेंगे बराबर, ताकि गला हमारा सीधा हो सके। तो इस तरह से कट मार कर लेंगे पहले, फिर गले को सीधा कर कर लेंगे। देखिए इस तरह से गले को सीधा कर कर लेना है हमें। सीधा करने के बाद हम गले को प्रेस टिप मार कर लेंगे। तो ये फिनिशिंग की टिप है हमारी। तो ध्यान रखते हुए बारीक और अच्छी मारे, एक लेवल में, कम या ज़्यादा ना करें। तो इस तरह से जोड़ कर लेंगे। जोड़ कर लेने के बाद उल्टा कर कर फैब्रिक को यहाँ पर कपड़े को और अस्तर को जोड़ कर लेंगे हम, यानी ब्लाउज़ के कपड़े को और अस्तर को चारों तरफ से जोड़ कर लेना है हमें, ताकि कपड़ा हमारा हले ना यहाँ पर। तो इस तरह से जोड़ कर लेने के बाद हम बैक साइड की डाँच लेंगे। अब बैक साइड की डाँच लेने के लिए हमने सेंटर से लिया है 4 इंच और ऊंचाई लेंगे 4.5 इंच। तो आधे इंच की डाँच एक तरफ हमारी हो चुकी है, दूसरे तरफ भी मार कर लेंगे और ऐसी ही डाँच इस तरह से डाँच मारने के बाद यहाँ पर हम फैब्रिक लगा कर लेंगे एक्स्ट्रा अस्तर वाला। तो यहाँ पर नीचे रख कर लेंगे। तो 1.5 इंच चौड़ी है हमारी ये पट्टी, तो इसको हम आधे इंच पर यहाँ पर सीधी टिप मार कर लेंगे।
जोड़ने के बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे और यहाँ पर प्रेस टिप मार कर लेंगे। अब प्रेस टिप मारने से हमारी पट्टी की फिनिशिंग अच्छी लगेगी यहाँ पर। तो मारने के बाद कपड़े को अंदर के साइड फोल्ड कर कर लेंगे इस तरह से। फोल्ड करने के बाद आप चाहे तो यहाँ पर कच्ची टिप मारकर हाथ सिलाई भी कर सकते हैं। मैं डायरेक्ट यहाँ पर टिप मार रही हूँ। तो इस तरह से पहले हम मार कर लेंगे टिप को। देखिए इस तरह से गला हमारा इतना तैयार हो चुका है। तो अब वन साइड गले को गोट लगा कर लेंगे। तो उसके लिए हम यहाँ पर क्रॉस पट्टी लेंगे और उसको इस तरह से फोल्ड करते हुए यहाँ पर सी कर लेंगे हम वन साइड में। तो अभी इसको गले को लगा कर लेना है हमें। तो वन साइड का जो डिज़ाइन का गला है हमारा वहाँ पर लगा कर लेंगे। देखिए इस तरह से। आप चाहे तो यहाँ पर रेडीमेड डोरी भी लगा सकते हैं, यानी रेडीमेड गोट जो बाज़ार में मिलती है वो भी गोट यहाँ पर लगा सकते हैं अपोजिट कलर की। यानी हमारी जो साड़ी का कलर है वो कलर हमने यहाँ पर यूज़ किया है। तो इस तरह से गोट बना कर लेंगे इसको। गोट भी हमारी एक लेवल में आने चाहिए, कम या ज़्यादा नहीं करना है हमें यहाँ पर गोट को। तो इसी तरह के न्यू और लेटेस्ट डिज़ाइन देखने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो वन साइड में अब लेस भी लगा कर लेंगे। लेस हमें गोट के बराबर से नहीं लगानी है, थोड़ा गैप छोड़ना है दोनों में पाव पाव इंच का। तो आप अपने पसंद से कोई भी लेस लगा सकते हैं। गोल्डन लेस सभी ब्लाउज़ को यहाँ पर चलती है, इसलिए हमने यहाँ पर गोल्डन लेस यूज़ की है। यहाँ पर आते हुए इस इधर से ऊपर के साइड जाएंगे और यहाँ से हमें किनारे पर ही लगाना है लेस को, गैप नहीं छोड़ना। देखिए इस तरह से। अब इसका डिज़ाइन बना कर लेंगे वन साइड वाला। तो ये पट्टी ली है हमने 2 इंच की और ये पट्टी ली है हमने 2.75 इंच की, सॉरी। तो इस तरह से इसको ट्रायंगल में फोल्ड कर कर लेंगे। दोनों पट्टियों को हमें इसी तरह से फोल्ड कर कर लेना है स्क्वायर को। दो अपोजिट जो गोट लगाया है हमने वो एक कपड़ा और ब्लाउज़ का एक कपड़ा, इस तरह से दो कपड़ों को ट्रायंगल में बना कर लेना है हमें। अब ये एक के ऊपर एक रख कर लेंगे तो दोनों तरफ से हमारे डिस्टेंस सेम होना चाहिए, कम या ज़्यादा नहीं। देखिए इस तरह से सेम डिस्टेंस छोड़ते हुए जोड़ कर लेंगे हम ट्रायंगल को। इस तरह से हमें भरपूर यहाँ पर ट्रायंगल तैयार कर कर लेने हैं। तो यहाँ पर हम दो ट्रायंगल को बटरफ्लाई टाइप में इस तरह से जोड़कर सेंटर में मोती लगा कर लेंगे। तो जो बड़ा फैब्रिक है हमारा सिर्फ उसको जोड़ रहे हैं हम, ऊपर वाले फैब्रिक को नहीं जोड़ रहे, ट्रायंगल वाले को। देखिए इस तरह से। तो इस तरह बाकी के सभी को तैयार कर कर लेना है हमें।
देखिए इस तरह से हमें बराबर से बना कर लेना है ये ट्रायंगल को। अभी जितनी हमारी गले की ऊंचाई थी वो ऊंचाई के हिसाब से हमने पेपर लिया है, उससे 1 इंच एक्स्ट्रा। और यहाँ पर हमने 2 इंच चौड़ी पट्टी ली है पेपर की। तो ये बराबर बटरफ्लाई हम सेंटर में रखते हुए इस तरह से जोड़ कर लेंगे दोनों तरफ से। इस तरह से दोनों तरफ से जोड़ कर लेना है हमें। जोड़ कर लेने के बाद अभी यहाँ पर हमें गोट लगा कर लेनी है। तो इसकी भी हमने पट्टी यहाँ पर तैयार कर कर रखी है। तो बराबर इस तरह से यहाँ पर गोट बना कर लेंगे। इस तरह से गोट बना कर लेना है हमें एक लेवल में। यहाँ पर भी देखिए इस तरह से। तो इतना डिज़ाइन हमारा तैयार हो चुका है। तो इसको गले के पास रखकर जोड़ कर लेंगे वन साइड में। देखिए इस तरह से। अब इसको बराबर से रखते हुए हम पहले जोड़ कर लेंगे इसको। तो इस तरह से जोड़ने के बाद ये पूरा डिज़ाइन हमारा तैयार हो चुका है। तो पेपर को रिमूव करेंगे यानी निकाल देंगे यहाँ से। तो ये पूरा डिज़ाइन देखिए कितना अच्छा लग रहा है। देखिए इस तरह से कितना सुंदर लग रहा है ये डिज़ाइन। वन साइड डिज़ाइन है ये हमारा।
Wow!
अगर हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।